नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, डायबिटीज़, थायराइड और कैंसर का काल होता है अमरूद। जी हाँ, अमरूद एक बहुत ही लाभकारी औषधि है। इसी बारे में आज का हमारा ये वॉइस ओवर है। बीमारियों के लिए कैसे उपयोग होता है अमरूद। Vitamin C, vitamin A, vitamin B two, E और K, fibre, calcium, iron, manganese, phosphorus, अमरूद इन सब का बेहतरीन स्रोत है। इसलिए अमरूद को यदि सुपर फ्रूट कहा जाए तो अतिशयोक्ति नहीं होनी चाहिए। यही नहीं, अमरूद में एक औसत संतरे की तुलना में चार गुना ज़्यादा विटामिन सी पाया जाता है और एक नींबू की तुलना में दस गुना ज़्यादा विटामिन ए होता है। इसमें कहने का मतलब यह है कि एक अमरूद में कई गुण छिपे हुए होते हैं। अमरूद की खासियत यहीं खत्म नहीं होती है, अमरूद तमाम बीमारियों से भी बचाने में कारगर सिद्ध हुआ है। आइए जानते हैं किन बीमारियों से अमरूद हमारा बचाव करता है। ये बेहतरीन होता है आँखों की रोशनी के लिए। कामकाजी जीवन शैली में यह बात किसी से छिपी नहीं है कि निरंतर कंप्यूटर स्क्रीन में देखने के कारण सबसे ज़्यादा हमारी आंखें ही प्रभावित होती हैं। ऐसे में आंखों की रोशनी को सही बनाए रखना बहुत ज़रूरी है। आंखों की रोशनी के लिए विटामिन ए आवश्यक तत्व होता है और अमरूद विटामिन ए का बेहतरीन स्रोत है। विटामिन ए आंखों को स्वस्थ रखता है, कार्निया को साफ रखता है और आंखों की सेल्स की रक्षा करता है। विटामिन ए की कमी से अक्सर रतौंधी होने का खतरा बना रहता है, जबकि नियमित अमरूद खाने से रतौंधी होने की आशंका भी कम हो जाती है। उम्र के बढ़ने के साथ आंखों में होने की समस्याओं को भी अमरूद के नियमित सेवन से कम किया जा सकता है। विशेषज्ञों की माने तो आंखों की अच्छी रोशनी बनाए रखने के लिए अमरूद या अमरूद का जूस अवश्य लेना चाहिए। इसके अलावा आप दमकती त्वचा के लिए भी अमरूद का प्रयोग करें। प्रदूषण किस हद तक बढ़ गया है इसकी चर्चा यहाँ करना आवश्यक हो गया है या नहीं, ये हम छोड़ देते हैं आप पे, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि पोल्यूटेड वातावरण में हम लोग रह रहे हैं, खास करके शहरी क्षेत्रों में। लेकिन यह बताना ज़रूरी है कि प्रदूषण के कारण किस तरह हमारी त्वचा प्रभावित होती है। यही नहीं, कम उम्र में ही त्वचा में झुर्रियाँ पड़ने की शिकायत होने लगी है। यही नहीं, चेहरे पर कालापन भी निरंतर बना रहता है। इन सब समस्याओं का निदान पाने के लिए अमरूद एक बेहतरीन स्रोत है। अमरूद में खासकर लाल अमरूद में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज पाए जाते हैं, जो जो कि एंटीऑक्सीडेंट हमारी त्वचा के क्षति होने को रोकते हैं। यही नहीं, अमरूद के नियमित सेवन से चेहरा दमकता हुआ बना रहता है, साथ ही रूखेपन से भी ये बचाता है आपको। इसके अलावा मधुमेह में भी ये बेहद कारगर साबित होता है। मौजूदा जीवन शैली की सबसे आम बीमारियों में से एक है मधुमेह। शायद ही कोई ऐसा घर हो जहां मधुमेह के मरीज मौजूद ना हो। वास्तव में मधुमेह तेजी से अपने पांव पसार रहा है। चीनी चिकित्सकीय प्रणाली में सालों से मधुमेह के इलाज के लिए अमरूद का इस्तेमाल हो रहा है। तमाम शोध अध्ययन भी इस बात की पुष्टि करते हैं कि मधुमेह के रोगियों के लिए अमरूद बेहद लाभकारी है। अमरूद में मौजूद फाइबर शुगर स्तर को नियंत्रित करता है। विशेषज्ञों के मुताबिक प्रतिदिन एक या दो अमरूद अवश्य खाना चाहिए। जिन मरीजों में मधुमेह की स्थिति गंभीर है, वे अमरूद के पत्ते की चाय भी पी सकते हैं, उनके लिए बेहद लाभकारी साबित होगा ये। इसके अलावा ये थायराइड को नियंत्रित करता है। जी हाँ, अमरूद कॉपर का बेहतरीन स्रोत है। कॉपर थायराइड के लिए आवश्यक तत्व है। वास्तव में कॉपर हार्मोन के उत्पादन को नियंत्रित करता है, साथ ही अन्य मशक्कता को भी प्रभावित करता है। अमरूद में पोटेशियम भी पाया जाता है। यह तत्व भी थायराइड के लिए महत्वपूर्ण है। इन सब के इतर अमरूद हमारा वजन नियंत्रित रखता है, परिणाम स्वरूप हमारी ऊर्जा बनी रहती है। थायराइड से बचाव के लिए स्वास्थ्य चिकित्सकों का मानना है कि अमरूद को अपनी नियमित जीवन शैली का हिस्सा बनाना चाहिए। यही नहीं, अमरूद के पत्तों का सेवन चाय के रूप में अवश्य करना चाहिए। इसके अलावा आप हृदय संबंधी बीमारियों से बचने के लिए भी अमरूद का प्रयोग कर सकते हैं। हृदय संबंधी बीमारियां भी दिनों दिन आम होती जा रही हैं। कम उम्र से लेकर के उम्र दराज लोग हृदय संबंधी बीमारियों से ग्रस्त होने लगे हैं। ऐसे में ज़रूरी है कि हृदय संबंधी बीमारियों से बचने के उपाय ढूंढे जाएं। तमाम शोध अध्ययनों से इस बात की पुष्टि हुई है कि नियमित रूप से अमरूद के सेवन करने से रक्तचाप में कमी आती है और वसा भी कम होता है। वास्तव में इसके लिए अमरूद में मौजूद विटामिन सी, पोटेशियम जिम्मेदार होते हैं। असल में पोटेशियम हार्ट बीट को नियमित रखता है, जो कि उच्च मात्रा में पाया जाता है अमरूद में। इसके अलावा ये उच्च रक्तचाप को नियंत्रित रखने में मददगार होता है। इसके अलावा अमरूद कैंसर के खतरे को भी टालता है। जी हाँ, अमरूद में कैंसर रोधी और ट्यूमर रोधी तत्व मसलन लाइकोपीन, पॉलीफेनोल्स मौजूद होते हैं। अतः यह सर्वविदित है कि अमरूद के सेवन से कैंसर और ट्यूमर के खतरे को कम किया जा सकता है। इतना ही नहीं, एक शोध अध्ययन में इस बात की पुष्टि हुई है कि अमरूद के नियमित सेवन से प्रोस्टेट कैंसर के साइज को भी कम किया जा सकता है। अमरूद ब्रेस्ट, मुंह, त्वचा, पेट, लंग इत्यादि कैंसरों में भी लाभकारी सिद्ध होता है। बस इसका सही ढंग से आपको प्रयोग करना होता है। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।